दोस्तों क्या आप जानते हैं साओधी अरब और दुबाई की नीन क्यों उड़ी पड़िये? भारत के हाँ तेल का इतना बड़ा कुआ कहां से लगा है? क्या इसके बाद से भारत अब दूसरे देशों से तेल लेना बंद कर देगा? क्या ये तेल सिर्फ भारत के ही काम या फिर इसे दूसरे देशों से भी एक्सपोर्ट किया चायका? अखिर इससे पेट्रोल डीजल के भाव में क्या बदलाफ देखने को मिलेंगे? अगर आप नहीं जानते तो चलिए आज हम आपको बताते हैं. दोस्तों भारत अभी एक ऐसा देश बन गया है जो किसी भी च उतार चड़ाफ देखे चाते हैं. आज की समय में भारत के लोग को इतना खाना पीना नहीं अखरता जितना कि पैट्रोल के दाम उन्हें महगा पड़ता है. पैट्रोल आज की समय में दोस्तों लोग की जरूरत बन गया है. इसके बिना हम कहीं बाहर जाने की सोच भी नहीं सकते हैं. पैट्रोल की कीमत इसलिए दिन पर दिन बढ़ती जा रही है क्योंकि भारत को इसे दूसरे दिशों से एक्सपोर्ट करना पड़ता है. इसलिए सरकार इनकी कीमत में इजाफा कर देती है. लेकिन अब ये चिंता भी जल्द ही खत्म होने वाली है दोस्तों. क्यों जैसा कि हम जानते हैं कि जमीन की नीचे तो सिर्फ 70% पानी ही मौजूद है. तो सिर्फ इतनी मातरा में तेल निकालना कैसे संभव है और वो कौन सा तरीका है जिससे तेल भरपूर मातरा में प्राप्त किया जाता है. दोस्तों यूक्रेन और रूस की लड़ाई से पहले हर एक देश अपने लिए कैसे सोत की तलाश कर रहा है जो जीवाश में इधन जितना सस्ता और सुरक्षित हो. लेकिन ऐसा नहीं हो पाया. क्योंकि जब इन दो देशों के बीच जंग की शुरुआत हुई तो रूस ने आयातित उर्जा को एंपोर्ट करना बंद कर दिया. इस इस पर लड़ाई का कुछ भी असर देखने को मिला था. लेकिन दोस्तो फिर भी भारत ने उर्जा सुरक्षा पहल में अपना योगदान दिया और सबसे बहतर करने का फैसला किया. इनर्जी के सबसे चसा अधन सोलर और विंड को माना जाता है. लेकिन इनको लगतार इस्त लावा एलेक्रिक सिटी वीकल भी मौजूद है लेकिन ये पैट्रोल डीजल के मुकाबले में फीके हैं. इसलिए भारत ने दूसर तरीका अपनाया है एक नए मिशन की शुरुआत का जिसका नाम था राश्ट्रे हरित हाइडरोजन मिशन. इसमें सरकार ने करीब करीब 20,000 करोर रुपए खर्च किये हैं. ये मिशन दोस्तों इसलिए मनजूर किया गया है ताकि हाइडरोजन की मदद से घरे लुक शमताओं में सही से विकास हो सके. अब आप सोच रहे होंगे कि ये तो प्रकृती में आसानी से मिल सकता है, तो फिर इन सब की क्या जरूरत है? तो आपको अची तरह से इस मिशन के बारे में बताते हैं. और साथ ये बताते हैं कि आखिर इस मिशन से क्या फाइदा होने वाला है? ग्रीन हाइडरोजन ये पानी की इलेक्रोलिसिस से मिली वो हाइडरोजन होती है, जिसे बनाने के लिए या तो सोलर एनरजी का इस्तमाल किय जाता है या फिर विंड की मदस इसे बनाया जाता है. इन दोनों से ही हाइडरोजन प्राप्त होती है. वही प्रती यूनिट के हिसाब से भी दोस्तों हाइडरोजन में ज्यादा एनरजी पाई जाती है. यही वज़ा है कि इससे एकदम साफ और शुद एनरजी मिलती है. औ लाकि कार्बन डायोकसाइड जैसी हानिकारक गैस से छुटकारा मिल सके और साती वादा वरल में भी कुछ सुधार हो सके क्यूंकि ग्रीन हाइडरोजन को एक बहुत ही अच्छा रिसोर्स समझा जाता है. यह जीवाश में इधन पर निर्भरता को कम कर देता है इसलिए हर एक देश इस ग्रीन हाइडरोजन का ही सहरा लेते हुए नजर आ रहे हैं. भारत सरकार ने दोस्तों ग्रीन हाइडरोजन को पढ़ावा देने के लिए 19,444 करोड का बजट बनाया है. इस रकम में से करीब 17,490 करोड रुपए उतपादन से जोड़ी हुई जो भी प्रोसाहन योजनाए उनके लिए और पालेट प्रजेक्स के लिए 1466 करोड रुपए तैक किये गए हैं. वहीं विकास और अनुसंधान के लिए भी 400 करोड रु रही है. इसके लिए सरकार भले ही कम समय के लिए लेकिन इलेक्ट्रोलाइजर पर इंपोर्ट टेक्स भी माफ करने का विचार बना रही है. ताकि लोगों को ज्यादा ज्यादा सपोर्ट मिल सके. सरकार का कहना है कि हमने साल 2030 तक करीब करीब 50 लक टन ग्रीन हाइडरोजन को पाने का टार्केट बनाया है. जिससे ज़्यादा ज़्यादा ग्रीन हाइडरोजन मिल सके. इस मिशन को देखते हुए 19,444 करोड रुपई की परमीशन भी दे दी गए. जिससे इस मिशन को पूरा करने में कोई भी रुकावट ना आए. इस सपोर्ट को देखते हुए वार 500 तन हाइडरोजन आराम से बनाया जाश्कता है. ऐसा बताया गया है कि पूरवाअंचल में पालेट प्रॉजेक्ट के रूप में और भी बहुत से प्लांट लगाया जा सकते हैं. जिससे यहां पर एक प्लांट से 1 से 1 साल में करीब 500 तन हाइडरोजन मिल सकता है. यहां पर पूर्वांचल में खेती के उत्पादन से हमें हाइड्रोजन के अधिक से अधिक उत्पादन करने का मौका मिला है जोक्टर प्रीतम ने बताया कि जहां आज तक खेती से हमारी रोज की जरूरते पूरी होती थी वहीं अब यह हाइड्रोजन बनाने में भी काफी मदद कर रहा है इनका कहना है कि किसान खेती करने के बाद जो भी गन्ने के छिलके गेहूं से निकली भूसी खास और भी जो कुछ वेस्ट मेटीरियल होता था पहले यह लोग उसे जला दिया करते थे लेकिन अब ऐसा नहीं है अब हम इन वेस्ट माटीरियल को हाइड्रोजन बनाने के लिए इस्तमाल कर रहे है इन सब की मदद से हमें शुद्ध और साफ हाइड्रोजन मिल रही है डोक्टर पreetham का कहना है किसी के चलते अभी बिना किसी संसाधन या फिर सरकार के किसी भी मदद के बिना रोजाना मिर्जापूर में आधा टन ग्रीन हाइड्रोजन प्राप्ट कर रहे है हर रोज एक से पांच टन ग्रीन हाइडरोजन बनाने वाले पाइलेट प्रांट का खर्च सौ करोर रुपए है इस मिशन को देखते हुए बहुत सी बड़ी-बड़ी कमपनिया भी अपना पैसा इसमें इन्वेस्ट कर रही है साथ ही आईटी कमपनी भी ग्रीन हाइडरोजन के शोद में लगी पड़ी है जिससे आने वाले समय में लोग को बहुत ज़़ा फाइदा मिलेगा विग्यानिक प्रीतम सिंग ने दावा किया है कि एक लीटर पैटरोल के बराबर एनरजी का जो ग्रीन हाइडरोजन होगा वो पचीस रुपए कम में आपको मिल चाएगा इसका रेट पैटरोल से बहुत ही कम देखने को मिलेगा साथ ही ये भी बताया गया है कि जहां एक लीटर पैटरोल एक सो पांच रुपए की कीमत में बाजार में बिकता है और इसके अंदर 3.54 मेगा जूल एनरजी होती है इतने से दोस्तों एक 100 सिसी की बाइक सिर्फ 60 किलोमेटर का सफर ताय कर सकती है जो कि क्रीन हाइडरोजन की मदद से आप 60 किलोमेटर का सफर सिर्फ 80 रुपए में कर सकते है इसके इस्तमाल से पल्यूशन जैसी समस्या भी देखने को नहीं मिलेगी आकिर इसका इस्तमाल कैसे किया जाएगा गाडियों में ये फ्यूल गैस लगाई जाएगी जिसे आप एक बैटरी की तरह भी मान सकते हैं इसके अंदर एक अनोड और एक कैथोर्ड नाम के इलेक्रोड लगे होंगे इन्हीं की मदद से केमिकल प्रोसेस होता है और फिर उर्जा पैदा होती है लेकिन सवाल ये है कि इन पैटरोल और तेल का पता कैसे लगाया जाता है कि ये जमीन में इतनी मातरा में मौझूद है इसके लिए 200 फीट तक जमीन में बोरिंग करके एक बंब डायनमिक को डाला जाता है और जब ये फट जाता है और इसके 10 किलोमेटर के एरिया में भी इफेक्टेट हो जाता है इसके बाद साइंटिस्ट इससे निकलने वाले सुक्ष्म तरंगों को फोन की मदद से रिकॉर्ड करके इनके बारे में पता लगाते है इसके बाद सुपरकंप्यूटर की मदद से 6.5 में के बाद पता लग जाता है कि कहां पर कितनी मातरा में तेल है इस तरह से ये लोग तेल को प्राप्त करते हैं दोस्तों आपको क्या लगता है कि ग्रीन हाइडरोजन गैस के बाद पैड्रोल भारत में बिकेगा या फिर पूरी तरह से बंद हो जाएगा कॉमेंट में लिकर जरूर बताएं वीडियो को लाइक और शेर करें और आने वाली वीडियो को देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकॉन प्रेस करें जिससे आने वाली वीडियो आपसे मिसनाओ मिलते हैं अगली वीडियो में अपना बहुत ख्यार रखें बाई बाई टेक केर